क्वेश्चन 29 का ए पार्ट देखिए, हमें निकालना है इंटीग्रेशन जब हमें यहाँ पर दे रखा है two plus sine two x upon one plus cos two x into e की पावर एक्स डी एक्स। जब भी मल्टीप्लाई में मुझे ये ई की पावर एक्स दिखती है ना, तो मुझे एक ही फॉर्मूला याद आता है कि ई की power x into f x plus f dash x का जो इंटीग्रेशन है वो होता है आपका ई की power x into f x plus c. हो ना हो 99% चांसेस यही होते हैं कि फॉर्मूला जो इंटीग्रेशन है वो इस फॉर्मेट का हो। तो जरा चेक कर लेते हैं, थोड़ा इनको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, two plus sine two x को लिख सकते हैं two sine x cos x, और यहाँ पे one plus cos two theta का फॉर्मूला लगा देंगे, और जो किसके इक्वल होता है one plus cos two theta is equal to two cos square theta. तो यहाँ पे आ जाएगा टू कॉस स्क्वायर एंगल का हाफ इज एक्स, ऊपर से हमने टू कॉमन ले लिया तो यहाँ पे बचा one plus sine x cos x upon cos square x two into e की पावर एक्स डी एक्स। टू से टू कैंसिल हो गया, यहाँ एक बार इसके अपॉन में आएगा one upon cos square x और एक बार इसके अपॉन में हम इसे लिख लेंगे, that is cos square x e की पावर एक्स डी एक्स। अब ये कॉस स्क्वायर एक्स ऊपर जाकर के आपका बन जाएगा sec square x, that is sec square x, और यहाँ पे एक पावर बची तो ये आ गया टेन एक्स। मैं थोड़ा आगे पीछे लिख लूँ इन्हें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि एडिशन में है। ई की पावर एक्स, अब चेक करो function plus differentiation, function plus differentiation बन गया ना यही फॉर्मेट। तो इसको हम ऐसा लिख लेते हैं टेन एक्स ई की power x d x plus यहाँ पे आ गया सेक स्क्वायर एक्स ई की power x d x. Clearly हमें ये पता है कि ये ऐसा फॉर्मेट हो तो इसका इंटीग्रेशन सीधा ई की पावर एक्स इंटू फंक्शन होता है, बट ये क्वेश्चन यहाँ एमसीक्यू नहीं है तो आप ये फॉर्मूला यूज नहीं करेंगे, आप इसे सॉल्व करके बताएंगे। तो फर्स्ट इंटीग्रल को सॉल्व कर लेते हैं बाय पार्ट्स। आईलेट से एक्सपोनेंशियल फंक्शन लास्ट में, तो ये सेकंड फंक्शन, ये ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तो ये फर्स्ट हो जाएगा। इंटीग्रेटिंग बाय पार्ट्स, In first integral, पहले इंटीग्रल में हम इनका इंटीग्रेशन कर रहे हैं, तो यहाँ पे फर्स्ट इंटीग्रल सेम, सेकंड का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डिफरेंशिएशन, सेकंड का इंटीग्रेशन, फिर टोटल का इंटीग्रेशन, और प्लस में ये टर्म है। ये प्लस की ये माइनस की यहाँ कैंसिल हो गए, तो इंटीग्रेशन आ गया टेन की पावर टेन एक्स ई की power x plus c that is I हमारे पास यहाँ पे आ गया। आपने देखा कि हमने कैसे सॉल्व करा है इसे। यहाँ पर हमने पहले इस टर्म को सॉल्व कर लिया, फिर फंक्शन प्लस फंक्शन का डिफरेंशिएशन वाली फॉर्म बनी और फिर हमने उसको, आ, उसके मेथड से सॉल्व किया, तो इंटीग्रेशन की वैल्यू हमें यहाँ पर मिल गई है।